चलिए हम एक इंटरेस्टिंग फैक्ट देख लेते हैं। LIQUID SEEKS ITS OWN LEVEL, है ना। जैसे uh, ये जो डिफरेंट कंटेनर्स में यदि हम लिक्विड uh, रखते हैं, कनेक्टेड लिक्विड है, ठीक है, तो ये एक ही लेवल में आएगा इरिस्पेक्टिव ऑफ डिफरेंट शेप्स। तो ये इसको बोलते हैं HYDROSTATIC PARADOX। तो ऐसे क्यों होता है, तो इसको समझने के लिए जो प्रेशर ऑफ लिक्विड है वो H D G, depth of a point, density and acceleration due to gravity के ऊपर डिपेंड करता है। तो मान लीजिए यहाँ पर पी वन है और इस डेप्थ पे, ठीक है, पी टू है, पी थ्री, यहाँ पर पी फोर और यहाँ पर पी फाइव है, है ना। डिफरेंट ये हॉरिजॉन्टल लाइन में लिया है, कि लेवल में मैंने लिया है, ठीक है। तो अभी इसका प्रेशर क्या होना चाहिए, पी वन होना चाहिए, एच वन डी जी ले लेंगे, ठीक है, एच वन डी जी। और पी टू क्या होना चाहिए, पी टू हो जाएगा एच टू डी जी और पी थ्री हो जाएगा H three D G. D same है, सेम लिक्विड है और acceleration due to gravity at a place remain same, so H four D G, H five D G, तो ये रहता है। अभी यहाँ पर जो है LIQUID SEEKS ITS OWN LEVEL, अभी ये लिक्विड स्टैटिक कंडीशन में, जब स्टैटिक कंडीशन में रहता है तो ये आ, सेम लेयर में प्रेशर सेम होना चाहिए, क्योंकि यदि प्रेशर डिफरेंट हो गया, मान लीजिए P one is greater than P two, तो ये लिक्विड इधर मूव करना शुरू करेगा, लेकिन ये स्टैटिक लिक्विड है। तो स्टैटिक लिक्विड में जैसे सेकेंड लॉ में हमने पिछले वीडियो में देखा प्रेशर सेम रहता है, तो ये pressure all expression should be same, क्योंकि pressure P one is equal to P two is equal to P three is equal to P four is equal to P five. तो इसलिए अब यदि हम कैंसिल कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, तो ये H one equals to H two equals to H three H four और एच फाइव। तो सभी हाइट सेम होने चाहिए। तो यहाँ प्रेशर सेम होने के लिए हाइट भी सेम होना चाहिए। तभी हम यहाँ पर देखिए सिर्फ हाइट का बातें आ रहा है, तो इसमें शेप का बात नहीं आ रहा। अभी इसके ऊपर ये इस हाइट में लिक्विड होना चाहिए, इसमें भी सेम हाइट में लिक्विड होना चाहिए, इसके ऊपर भी सेम हाइट में लिक्विड होना चाहिए। तो इसलिए तभी जो है वो प्रेशर सेम होगा, the given horizontal plane and pressure will be same, then liquid will remain static, it will be at rest, then so H one is equal to H two is equal to H three, यानी सब का हाइट सेम होना चाहिए। So that's why we say a liquid seeks its own level. So reason is so that so pressure at a given horizontal plane is same everywhere because the liquid is uh, static. तो इसलिए pressure depends on height or depth of the point from the liquid surface, so that pressure remains same, so depth also should be same. If depth is same, then it will, it should, the liquid should attain the same level. तो यही कारण है, तो ये हम बोल सकते हैं liquid seeks its own level. Thank you.